दोस्तों पहले बता देता हूँ वीडियो लंबा हो सकता है क्योंकि वीडियो बड़ा होगा, क्योंकि बहुत ज़्यादा अपडेट्स है कम्युनिटी में अभी जो हाल चल रहा है, किसका क्या रिएक्शन आ रहा है, कौन साथ दे रहा है, जो अपन कर रहे हैं अभी जो रेटिंग्स वगैरह का सिस्टम कर रहे हैं हम, हमको जो रिप्लाई चाहिए उसके ऊपर जो एक्शंस ले ले सब मिलकर, उसके ऊपर किस क्रिएटर का क्या रिएक्शन, किसने सपोर्ट किया किसने नहीं किया, बहुत सारी चीज़ें हैं। सारी चीज़ों को देखेंगे तो वीडियो को एंड तक देखना और हाँ वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर देना क्योंकि आपको सारी चीज़ें मैं इन्फॉर्म करते रहूँगा। तो दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं अपने pahadi gaming की। तो pahadi gaming ने लाइव स्ट्रीम पे मतलब बंदे बहुत ज़्यादा स्पैम कर रहे थे तो उसी के ऊपर रिप्लाई दिया, तो उन्होंने क्या क्या सबसे पहले वो देख लो।
रिजेक्ट कर दिया भाई जॉन्टी भाई ने। Love you love you too मेरे भाई, welcome to this stream, स्वागत है आप सभी का। स्टैंड विद ऋतिक है जी ब्रो यार, सो सॉरी यार, मैं इस मैटर में कुछ नहीं बोलूँ वो ही ज़्यादा बेटर है, ठीक है। <clears throat> और वैसे भी उसने बोला है कि यूट्यूबर्स लोग बीच में ना पड़े तो अच्छा है। देखो मैं कुछ नहीं बोलना चाहता हूँ, मैं बोलूँगा तो फिर कुछ गलत हो जाएगा। <clears throat> समझो मेरी बात को, कुछ चीज़ें शांत रहने में ही भलाई है। मैं नहीं चाहता किसी को बुरा बोलना, ठीक है। तुम तुम लोगों के पर्सपेक्टिव से वो सारी चीज़ें सही हैं, ठीक है। अगर मैं मेरा पर्सपेक्टिव बताऊंगा तो तुम लोगों को मेरे पर्सपेक्टिव से चीज़ें सही लगेंगी। तो अभी मेरे को प्लीज़, मैं हाथ जोड़ता हूँ, मुझे दूर रखो इन सब चीज़ों से, ठीक है। प्लीज़ यार, प्लीज़ रिक्वेस्ट, तुम लोगों से रिक्वेस्ट है, मुझे दूर रखो इन सब चीज़ों से। मैं नहीं पढ़ना चाहता किसी झमेले में, किसी कंट्रोवर्सी में। तो समझो, ऐसा नहीं है कि मैं पार्टनर प्रोग्राम में हूँ या ये है वो है, मुझे कहीं से कुछ नहीं मिलता, मुझे कोई नहीं दे रहा, ठीक है। तो मैं इन सब चीज़ों से दूर रहना चाहता हूँ। बस तुम ऐसे स्पैम मत करो कि मैं भड़कूँ, प्लीज़ प्लीज़, दरख्वास्त रिक्वेस्ट प्लीज़ है तुम लोगों से, ठीक है। गेम प्ले एंजॉय करो। हम।
तो देखो दोस्तों pahadi gaming का अपना पर्सपेक्टिव है, उनकी अलग सोच हो सकती है, वो सही हो सकती है अपनी जगह, अपन अपनी जगह सही है। देखो अपन किसी को फोर्स नहीं कर रहे कि आप हमारा साथ दो, बस हम भी यार गेम को टारगेट नहीं कर रहे यार, मतलब ये भी सबको समझने की जरूरत है, हम गेम को टारगेट नहीं कर रहे, कुछ गलत डिसीजन नहीं ले रहे। बस यही है ना कि दो साल से अपन वेट कर रहे हैं। देखो दो साल से रुके हुए, दो साल से चुप बैठे हुए, कुछ गरेना की तरफ से खुद चुप बैठने के बावजूद कुछ रिप्लाई आया, कुछ स्टेटमेंट दिया गरेना ने नहीं दिया, तो ये भी चीज़ समझने की ज़रूरत है। और मैं ये कहूँगा देखो यार सबकी अपनी चॉइस है, देखो अपन अपनी साइड से एक्शन ले रहे, शायद कुछ जवाब आ जाए, नहीं आएगा तो हम उम्मीद हार जाएंगे, फिर शांत बैठेंगे, फिर क्या कर सकते हैं, वेट ही कर सकते हैं। बट एटलीस्ट अपन ट्राई तो कर रहे हैं, बट बाकी ट्राई करते रहेंगे। उसी के साथ दोस्तों अपने ताहिर भाई ने भी इसके ऊपर कुछ रिप्लाई दिया, उन्होंने भी बोला कुछ चीज़ें कि यार गेम आने के ऊपर, तो यार उनका क्या सपोर्ट था देख लो।
जो कि शायद सच भी है यार, free fire तो चल रही है, मस्त एकदम चल रही है। Free Fire Max, Free Fire के क्रिएटर्स दस दस मिलियन के ऑफिशियल कोलैब्स कर रहे हैं free fire के साथ, इवेंट्स आ रहे हैं, लोग पागलों की तरह गेम खेल रहे हैं। बट भाई हमारा क्या, हम तो esport खेलने आए ना, हमें तो India को रिप्रेजेंट करना है, हमें तो वो ट्रॉफी घर लानी है ना, हम थोड़ी ना आपकी तरह भाई बस हमें व्यूज़ आ रहे हैं, फ़र्क नहीं पड़ रहा, हम कमा रहे हैं। भाई हमारा गोल कुछ और है, हमें भी तो समझो, हमें भी तो आंसर्स दो।
हमें भी तो देखने।
का मौका मिलना चाहिए कि नहीं?
हम नहीं कर सकते ये सब चीज़ें विदाउट free fire अनबैन हुए। हमें ई स्पोर्ट्स खेलना है, हमें एफ एफ आई सी जैसे टूर्नामेंट्स खेलने हैं भाई, हमें India को रिप्रेजेंट करना है, हमें वो मौका चाहिए जहां हम जीत के India को रिप्रेजेंट करने जा सकते हैं, जो कि हम पिछले तीन साल से वेट कर रहे हैं भाई। हमारा क्या? देखो, इस वीडियो को बनाने का मेरा पॉइंट एक ही है, मुझे ना किसी से लड़ना है ना कुछ करना है। मेरा पॉइंट एक है कि भाई हमें सवालों के जवाब दो। अब हम बहुत वेट कर रहे हैं उन प्लेयर्स का क्या जो भाई दिन भर ग्राइंड करते हैं, जिनको मैं रोज़ सिखाता हूँ भाई, फिर एट then वो तो मुझे बोलेंगे ना तू हमें क्यों सिखा रहा है भाई, अगर गेम है ही नहीं वो वो यूज़ कहाँ पे करेंगे। मैं बस आंसर्स चाहता हूँ, मुझे किसी से कोई दिक्कत नहीं है। मैं चाहता हूँ कि हम लोग सारे मिल के आंसर मांगे, और आंसर हम कैसे मांगे, ऐसे पर्सनली डीएम करके तो कोई आंसर नहीं मिलने वाला, हमें भी पता है, आपको भी पता है। तो हमें सबको साथ मिलके जाना है, प्ले स्टोर पे जाना है, यहाँ India वालों से नहीं, हमें बाहर वालों से पूछना है, जो मेन गेम जहाँ की है वहाँ से पूछना है। प्ले स्टोर पे जाना है, रेटिंग्स गिरा दो, एक एक स्टार की रेटिंग दो और रिव्यूज़ में पूछो भाई गेम कब आ रही है, आखिर India में ई स्पोर्ट्स क्यों।
देखो दोस्तों, जो ताहिर भाई ने कहा है यार, उसमें मतलब सबको साथ देना चाहिए, क्योंकि मेरे को ऐसा लगता है मतलब सबको देना चाहिए, मतलब जो अपने ऑडियंस है वो तो साथ दे ही रही है अभी, बहुत ज़्यादा वो भी सपोर्ट कर रहे हैं, बट और सपोर्ट चाहिए थोड़ा। रेटिंग डालो, मेल्स करो, जो भी चीज़ें आपको लगती है सही वो करो, आपको बताओ क्या आपके जो क्वेश्चन है वो पूछो उनसे, सभी सभी जगह स्पैम करके रख दो, उनको पता चलना चाहिए अभी हाल क्या चला है, माहौल क्या चला है। बस ये बात पार्टनर प्रोग्राम की नहीं, कौन पार्टनर प्रोग्राम में है कौन पार्टनर प्रोग्राम में नहीं है, बस अब उनको एक पोलाइट आंसर चाहिए। हम कुछ आपको ख़राब नहीं बोल रहे, कुछ नहीं, बस हमको एक छोटा सा स्टेटमेंट चाहिए यार, जो आप दो तीन साल से दे ही नहीं रहो।
बाकी यार tsg
ritik ने भी कल अपने ब्रॉडकास्ट चैनल पे एक मैसेज डाला था जिसमें मतलब उन्होंने बहुत सारी चीज़ें कही, मैं शॉर्ट में बता देता हूँ, आप पॉज करके पढ़ लेना। उन्होंने यही कहा है कि बाकी जो सोच रहे कि मैं लोगों को गलत इन्फ्लुएंस कर रहा हूँ तो ऐसा नहीं है, जो भी मतलब पार्टनर प्रोग्राम में उनको निकाल दिया है उस वजह से ये सब कर रहे हैं, ऐसा भी नहीं है। उन्होंने ये भी कहा है कि मैं पार्टनर प्रोग्राम में अब भी हूँ, बस उनके शांत बैठने पे मतलब उनके बोलने पे मैं चुप नहीं बैठूंगा, उनकी चाटूंगा नहीं, ऐसा बोला है उन्होंने। और उन्होंने ये भी बोला है बाकी क्रिएटर्स के लिए जिनको लग रहा है कि मैं गलत चीज़ें कर रहा हूँ और उनके चैट में स्पैम हो रहा है बहुत ज़्यादा, तो यार अगर आपको पार्टनर प्रोग्राम में रहना है तो आप चुप बैठो, चैट को इग्नोर कर दो, बाकी मैं जो कर रहा हूँ इसके बीच में मतलब टांग मत अड़ाओ। बेसिकली उनका कहने का मतलब यही है। बाकी यार आप भी क्या, आपको क्या लगता है इन सारी चीज़ों के ऊपर, आप कमेंट में अपना ओपिनियन दे सकते हो।
बाकी
दोस्तों जो अपने निवेश है उन्होंने भी एक स्टोरी डाली थी, जैसे कि आप स्क्रीन के ऊपर देख सकते हो। उन्होंने कहा हेलो वही esport community को जिंदा करने रखने वाले अब तो कुछ बोल दिए, अभी भी चुप रहोगे। तो rocky भाई को उन्होंने कहा है बेसिकली।
उसी के साथ
अपने तॉक्स भाई ने भी एक स्टोरी डाली थी, जैसे कि आप स्क्रीन के ऊपर देख लेना, पॉज करके पढ़ लेना जो भी लिखा है उन्होंने। उन्होंने बेसिकली कहा है कि यार मतलब जो आपको पार्टनर प्रोग्राम से निकाल दिया उस वजह से ये कर रहे हो आप, और बहुत सारी चीज़ें उन्होंने बोली, आप पॉज करके पढ़ लेना। उन्होंने भी कहा है पर्सनल मोटिव के चक्कर में कम्युनिटी का एम मत बिगाड़ो, ऐसा उनका कहना है। मतलब जो भी उनका आ, कहना है वो उनकी जगह पे सही है, बट मेरा ये नहीं है कि यार पर्सनल चीज़ों के हिसाब से मत देखो यार, सभी ऑलराउंड से देखना। तो भाई आप भी यार जो भी मतलब community में चल रहा है, क्या आपने देखा शांत बेटे भी कोई रिप्लाई दिया गरेना ने? गरेना ने कोई रिप्लाई मिला अभी तक नहीं मिला। गरेना ने कुछ कहा, कुछ उन्होंने बताने की कोशिश की, ऐसा नहीं कि अपन रुके नहीं, अपन वेट नहीं किया, ऐसा नहीं है कि अपन ने मतलब बहुत जल्दबाजी कर रहे, अपन बहुत जल्दबाजी कर रहे। दो साल हो चुके इस चीज़ को ऑलरेडी और बहुत दो साल से भी ज़्यादा का टाइम होने वाला है अब। तो यार मतलब कहीं ना कहीं ये किसको पार्टनर प्रोग्राम में है, कौन पार्टनर प्रोग्राम में नहीं है, बात ये नहीं है। बात ये है कि आप कितने दिन से आप मतलब बस इवेंट वगैरह ही प्रमोट कर रहे हो, कुछ ना आप स्टेटमेंट दे रहे हो। हमको बस एक पोलाइट स्टेटमेंट चाहिए। हमको बात ये नहीं है कि किसको वर्ल्ड कप में लेके गए, किसको वर्ल्ड कप में नहीं लेके गए, बात ये नहीं है। बात ये है कि free fire India में नहीं है, फ्री फायर के esport टूर्नामेंट्स नहीं हो रहे हैं और ये चीज़ अपनी नहीं बहुत दिनों से हो रही है। फ्री फायर को इंटरनेशनल लेवल पे एक दो बार चांस मिला था, वो भी घर से, और उधर भी चांस नहीं मिला कोरोना की वजह से पहले, अब गेम बैन होने की वजह से। तो बात ये है कि free fire India में मतलब फ्री फायर का जो esport है वो बहुत डाउनफॉल पे चल रहा है और free fire India नहीं है। तो यार आप एक स्टेटमेंट दे दो, free fire India हम लॉन्च कर रहे हैं, हमको टाइम लगेगा थोड़ा, और एक स्टेटमेंट चाहिए हमको ऑफिशियल। तो यार वो ऑफिशियल स्टेटमेंट उन्होंने लास्ट एक साल से नहीं दिया है, लॉन्च का अनाउंस करने के बाद भी एक साल हो चुका है और अभी तक उनका कुछ रिप्लाई नहीं आया है। तो इसका क्या मतलब है? तो यार वही चीज़ है, नॉर्मल एक पोलाइट रिप्लाई दे दो। हम किसी को टारगेट नहीं कर रहे, किसी क्रिएटर के प्रमोशन नहीं कर रहे हम कि यार उसको हाइप दे रहे, हमको बस गेम से पोलाइट रिप्लाई चाहिए एक अच्छे से। बाकी यार इसके ऊपर मैं ज़्यादा कुछ नहीं कहना। उसी के साथ अपने सासू के भाई ने भी एक स्टोरी डाली थी, जैसे कि आप देख सकते हो मैंने तो कर दिया, रेटिंग्स वगैरह उन्होंने दे दिए, आपने किया क्या, उनका भी सपोर्ट यार।
चाहूँगा।
बाकी किलर भाई ने भी अपनी ऋतिक की स्टोरी लगाते हुए उन्होंने लिखा नीचे, मैं तो बोल रहा हूँ गेम को ही उड़ा दो, ऐसा उन्होंने कहा।
आ रहा है।
बाकी बहुत सारे क्रिएटर्स का सपोर्ट आ रहा है, अब सबका नाम लेते बतूंगा तो बहुत ज़्यादा लंबा वीडियो हो जाएगा ऑलरेडी।
आए।
तो यार बहुत सारे क्रिएटर्स है जो साथ दे रहे हैं, बहुत ज़्यादा सपोर्ट आ रहा है कम्युनिटी से, बहुत ज़्यादा, जिनको मतलब जो अपनी esport community के तो ऑलमोस्ट उन्होंने तो सपोर्ट किया ही किया है। fozy ajay को भी पूछा गया था, बट fozy ajay ने उसके ऊपर कुछ रिएक्शन नहीं दिया। चलो वो उनका भी अलग सोचना हो सकता है, वो तो अपना आ, कर रहे, जो भी अपना कर रहे स्ट्रीम करते बेचारे, उनकी तो कोई गलती नहीं है, वो तो अपना उन वो भी चाहिए होंगे कि यार esport बैक आ जाए सारी चीज़ें। चलो सबका अलग अलग पर्सपेक्टिव है, सब अलग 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 सपोर्ट दिखा रहे हैं, सबके लिए कोई किसी के लिए हेट नहीं, जो सपोर्ट कर रहा है कर रहा है, जो नहीं कर रहा कोई दिक्कत नहीं है। बाकी यार अपने औरा गेमिंग ने एक वीडियो डाला था जिन्होंने मतलब बोला था कि फ्री फायर का जो वेबसाइट वगैरह आ रहा है उसमें मतलब कुछ पॉजिटिव खबर है, उस सबसे पहले एक क्लिप्स देख लो।
नई वेबसाइट लॉन्च कर दी जो कि रिवॉर्ड रिडेम्पशन वेबसाइट होने वाली है। और जब मैंने इसको स्ट्रीम पे ओपन भी करा था तभी मैंने आपको कहा था ये वेबसाइट बहुत बड़े सरप्राइज लेके आई है। सबसे पहली बात तो ये वेबसाइट के ऊपर आपको सबसे बड़ा बड़ा फ्री फायर मैक्स नजर आ रहा है। जब free fire India लॉन्च हो जाएगा तो मेरे ख्याल से उसके बाद हमें free fire India यहाँ पे नजर आएगा, या फिर free fire max India launch हो जाएगा तब हमें free fire मैक्स India नजर आएगा यहाँ पे। सबसे पहली बात तो गरेना फ्री फायर ने इस वेबसाइट का वेब एड्रेस या फिर डोमेन क्या दिया है, reward F F Garena India I N D dot com. पर इस डोमेन के साथ ये पहली वेबसाइट नहीं है। इस डोमेन के बारे में आपको कुछ ऐसा बताने वाला हूं ना जो तुम बोलोगे भाई ऐसा चल रहा है एक्चुअल में ऐसा, तो बताना चाहूंगा। देखो ध्यान से मेरी बात सुनना। देखो ये वेबसाइट का जो वेब एड्रेस है इसको मैं थोड़ा डिग इन कर रहा था तो मैं जब गया इसके डिग इन करने के लिए तो मुझे पता चला कि ये वेबसाइट गरेना free fire की पहली वेबसाइट नहीं है जो गरेना free fire India के अंदर लेकर आई है। इससे पहले दो तीन टेस्ट वेबसाइट उन्होंने ट्राई करी India के अंदर। इस वेबसाइट का जो आईपी एड्रेस है वो योटा डेटा सेंटर का है। सच बता रहा हूं, अभी तक गरेना free fire की जितनी भी वेबसाइट्स आई हैं, जो भी वेबसाइट अभी तक आपने देखी है यूट्यूब पर, जितने भी लोगों ने वो डाली है या फिर हमने भी पहले बात करी जितनी वेबसाइट्स के बारे में, वो सारी की सारी सिंगापुर से या फिर हांगकांग से हमारी कहीं ना कहीं बनाई गई थी। पर ये वेबसाइट कहीं ना कहीं हमारी होने वाली है योटा डेटा सेंटर से। तो आप कह सकते हो कि ये गरेना free fire की फर्स्ट वेबसाइट है जो योटा डेटा सेंटर से बन रही है, जो कि हमें पब्लिकली भी देखने को मिली है। इस वेबसाइट को आज से तीन महीने पहले मई के मंथ में बना दिया गया था, बाईस मई दो हज़ार चौबीस को बना दिया गया था, दो तीन मंथ पहले, और इसको लॉन्च अब जाके किया गया। देखो मैं कोई हिंट नहीं दे रहा हूं, कोई होप नहीं दे रहा हूं, बस ये समझ लो कि मुझे जो चीजें नजर आई। और सबसे बड़ी बात ये थी कि ये जो योटा डेटा सेंटर था ये हमारा उत्तर प्रदेश वाला नहीं था, यूपी वाला नहीं था, नोएडा वाला, ये था मुंबई वाला। जी हाँ, मुझे इसका जब एड्रेस देखने को मिला तो इस आईपी एड्रेस से जब मैंने एड्रेस डिग इन करा तो ये एड्रेस था हमारा मुंबई का। तो जो बीच में न्यूज आई थी आज से पांच छह महीने पहले की जो योटा डेटा सेंटर को हमारे नोएडा से ट्रांसफर कर देगा मुंबई, वो करेक्ट होने वाली है। उस टाइम पे मुझे लगा था कि भाई एक एमओयू साइन करा है, ऐसा क्यों करेंगे, बट अब ये चीज प्रूफ हो रही है कि योटा डेटा सेंटर शायद नोएडा वाला प्रॉब्लम दे रहा था और इसलिए।
तो दोस्तों जैसे कि अपने औरा गेमिंग ने बताया कि ये सारी चीज़ें मतलब उन्होंने कनेक्शन बताए कि जो योटा का आईपी एड्रेस है वो मुंबई वाले सर्वर का ही है। मतलब जो पहले खबर आई थी योटा सेंटर जो मुंबई में भी शिफ्ट हुआ है, तो यार उधर ही अब जो डाटा सर्वर वगैरह वो सारी चीज़ें उधर ही होंगी। होप करते वैसा ही हो। बट ना सीन क्या है ना, अपन ये हिंट्स बहुत दिनों से निकालते आ रहे हैं। जैसे कि ये मैंने आपको पहले ही बता दिया था कि जो डोमेन वगैरह बन रहे free fire India के नाम से वेबसाइट वगैरह रजिस्टर हो रही है, तो ये सारी चीज़ें मैंने आपको बहुत दिन पहले ही हुई थी ये चीज़। तो बस अभी ये कि उन्होंने ऑफिशियली मतलब एक रिवॉर्ड्स वाली वेबसाइट अनाउंस कर दी है, उसमें भी मतलब जो एड्रेस है उनका लिंक का वो उसमें India मेंशन किया है। तो यार ये सारी चीज़ें तो अपन बहुत दिन से निकाल रहे हैं, बट होप करते कि गरेना कुछ रिप्लाई दे दे और बहुत सारी चीज़ों के ऊपर सॉल्यूशन दे दे। तो बाकी आपका क्या कहना है इन सारी चीज़ों के ऊपर कमेंट बताना।
बाकी दोस्तों।
तो मैं आपको और एक चीज़ बताना चाहूँगा, जब जो tsg ritik ने मैसेज डाला था जो मैंने स्टार्टिंग में दिखाया था, उसके बाद pahadi gaming ने भी डाला था कि यार पेटीएम में बहुत सारा अगर गरेना इतना पैसा देती कि मतलब बी डब्ल्यू, बाद में उन्होंने डिलीट कर दिया शायद से, बट उन्होंने कहा जो आज बात करते आज वो शायद से लाइव आएंगे आठ बजे शायद से, उन्होंने ऐसा कुछ डाला था स्टोरी पे, और उन्होंने कहा है कि अपन कुछ इस पे बात करेंगे। अभी वो आएंगे नहीं आएंगे वो अलग की बात है कि उनका ओपिनियन वो रखना चाहते होंगे शायद से, हो सकता है। अभी इसके ऊपर उन्होंने बाद में डिलीट भी कर दिया था ये सारी चीज़ें। बट यार दोस्तों जो भी चीज़ें हैं इसमें मतलब कंट्रोवर्सी का इशू नहीं है, बस अपन को है ना गरेना से लड़ना है, अपन को किसी क्रिएटर से नहीं लड़ना, किसी क्रिएटर को नहीं बोलना कि आप सपोर्ट नहीं कर रहे नहीं कर रहे, यार सबकी चॉइस है, ठीक है। मैं स्टार्टिंग से बोलते आ रहा हूँ। बाकी यार आज के लिए इतना ही, कुछ और अपडेट्स मिलते हैं तो मैं ज़रूर आपको बता दूंगा, तो चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर रखना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।